अब जो जो वाइट से बहां के वाइट और यहां के जो रुड़ीवादी एंग जैसे हैं एंटिना सेम है चैनल सा लग अलग है दोनुद सानों पर तो वह साबित करने में जुटे रहते हैं कि वाइट जैनेटिक रूप में ब्लेक से बहतर है खूलता है अब कितना रिसच कर लें हर केस में IQ का रिसच जो वाइट की आवरेज है वो ब्लेक्ण लाक comedic से ज़्यादा आती है तो आन्यों जो खुश होते हैं इस जूड़ी में आगे निकरते हैं सब्भेता के इतिहास में वही आगे निकलेगा जो बुद्धिमान हैं, हम बुद्धिमान हैं, जेनिटिकली बुद्धिमान हैं, रिसर्थ साबित कर रही है, इस पर अश्वेत क्या करें, उनके पास ना विश्व विद्याल है, ना प्रोफेसर, ना रिसर्च करने की तकनिके वो कैसे साबित करें फिर तोंत में American Psychologist Association निशकर जो दिया बहुत संभल के दिया और का कि ये बार ठीक है कि हमारे अजिकांस रिसर्थ साबित करते हैं कि वाइट का IQ लेवल ब्लेक से बहतर है और जो साबित होता है वो तो ये होता है कि वहाँ Asian Americans जो हैं उनका IQ लवल सबसे अच्छा है जिसमें हम लोग आते हैं जो लोग यहां से गए भारत से या पाकिस्तान से पाकिस्तान सुनते क्यों ऐसा बून आते हैं आप लोग भाई जो लोग भारत से गए या पाकिस्तान से गए या चीन से गए वो Asian Americans हैं Second generation में क्या हो गए Asian Americans हो गए Asian Americans का IQ लेवल White Americans से ज्यादा है और White Americans का IQ लेवल जो Black Americans कहते हैं उनको Black Americans या African Americans से ज्यादा है ये स्थापित निश्कर्श है आप इसमें से पहला हिस्सा लेकर खुश हो सकते हैं कि हमारा IQ लेवल उन लोगों से बेहतर है आप खुश हो सकते हैं पर इस खुशी को खतम करने के उपाए मेरे पस है इस खुशी को खतम करने का पहला उपाई ये है कि जो Asian Americans यहां से वहां गए हैं वो एशिया के सामान्य वर्क का प्रतलिषत भू नहीं करते हैं वो यहां कि क्रीम जाती है वहां पर बहुत पुड़े लिखिए IIT में टॉप किया IMS में टॉप किया फिर क्या किया अमेरिका चले गए अमेरिका में जो भरती है या पाकिस्तान ये चाइनिस गए हैं वो अपने देशों के सामान्य लोग नहीं है वो अपने देशों के सबसे सफल और बुद्धिमान लोग थे पढ़ाई लिखाई में इसलिए वहां चले गए वहां बस गए और सेकिंड जनरेशन में वहां क्या कहा गया कि यह एशियन अमेरिकांस हैं इनको सेंपल लेते हैं 100 के कटे कर लिए एक 100 लाखों में से सो निकले है वह गए हुग थे और वहां के सो लिए ओनेuciones को खाए मिल गया महा का तो इसी बात है तो यह सेंप्लिंग इतनी गलत है लेकिन इंडिया के लोग जो अमेरिका में है इसी रिसर्च को दिखा दिखा के चोड़े होते रहते हैं बार-बार और जो अफ्रीकन अमेरिकंस हैं वो क्यों पीछे हैं उसकी दो-तीन बज़े हैं पहली बात अफ्रीका से जो लोग अमेरिका आये थे वो वहां के सबसे कमजोर लोग थे जिनको दास बना के लाए गया था आप अंतर समझ गया जूट में अफ्रीका के सबसे कमजोर लोग अमेरिका लाए गये थे भारत के सबसे समझदार लोग अमेरिका शौक से गये थे भारत पाकि में रही है वो बनोवे ग्यानिकों ग्रेट समझ में रही है जो इनका अध्यन कर रही है जो इनका निश्कर्ष निकाल के साबित कर रही है कि कौन समझदार कौन बेवकूफ है तो सबसे बेवकूफ है बुडब कौन साबित हुआ बनोवे ग्यानिक साबित हुआ लेकि साबित भी हुआ क्योंकि जो मैं आपको बता रहो भी जान रखने पड़ेंगे डूसरा जो अश्वेट समुदाय है वो प्राया है गरीब समुदाय है और गरीब समुदाय के पास न्यूट्रिशन अच्छा नहीं है भोजन अच्छा नहीं मिलता है कि भोजन अच्छा मिल बिढ आतो जो फ्रवरिश के बाकी सब चीजें है समाजी करन है वो अच्छा नहीं मिलता है और तीसरी बार परिवेश भी सब्हें जाए तो भी जो बेक्ग्राउंड है लंबी एजुकेशनल बेक्ग्राउंड वेगारा है या हेल्थ भी इसमें जोड लेजिए नूटेशन हेल्थ को एक ही साथ मानने पर है वो अच्छाने मिलता है अच्छाने मिलता है